Hello dear students, I am CA Sumit Goyal. Today we will discuss about CA Foundation September 2024 exam. क्या था, एक मोस्ट अवेटेड अनाउंसमेंट थी कि whether thrice in the year का जो पैटर्न है CA Foundation का वो 2024 से एप्लीकेबल होगा या 2025 से। तो एक बहुत बढ़िया गुड न्यूज है जो प्लस टू कॉमर्स के स्टूडेंट हैं, सीए एस्पिरेंट हैं, उनके लिए they can appear for CA Foundation in December 2024। September 24 exam में आप अपीयर हो सकते हैं। आपको और वेट दिसंबर जनवरी 25 तक वेट करने की जरूरत नहीं। ICAI की अनाउंसमेंट 24 अप्रैल यानी यस्टरडे ICAI ने ये अनाउंसमेंट दी है कि अब ये ट्वाइस इन the year की जगह CA Foundation और इंटरमीडिएट में thrice in the year, thrice foundation जो एग्जाम होगा वो अब मई जून फर्स्ट, सेकंड सितंबर, थर्ड दिसंबर और जनवरी में होगा। जैसे आप सितंबर 24 में आप एग्जाम में अपीयर हो सकते हैं, अदरवाइज दिसंबर 24 और जनवरी 25, दिसंबर एंड में स्टार्ट होता है और जनवरी फर्स्ट वीक में एंड होता है। तो इस एग्जाम में भी अपीयर हो सकते हैं, बट उससे पहले सितंबर 24 का एग्जाम ड्यू हो गया है। आप अपना फॉर्म सबमिट करें, वेट मत करें। कुछ बच्चे ऐसे हैं जो क्या है प्लस टू एग्जाम का जो रिजल्ट है वो वेट कर रहे हैं। तो लेकिन मैं आपकी नॉलेज के लिए बता दूं, ICAI का जो रजिस्ट्रेशन है मई 24 एग्जाम के लिए, ICAI के रजिस्ट्रेशन की जो लास्ट डेट है it is first May 24। 4 months का गैप चाहिए for appearing CA Foundation exam. तो आप उसके अकॉर्डिंग प्लान कर सकते हैं। आप May 24 is the last day, just 5 days remaining, last date है। आप फर्स्ट मई के बाद अगर फॉर्म सबमिट करेंगे तो you can't appear for September 24 CA Foundation exam. तो आपको एग्जाम फॉर्म चाहे बाद में सबमिट करना है, लेकिन you must get, you must get registered for CA Foundation up to first May 24। आपको रजिस्ट्रेशन करवा लेना है। कुछ स्टूडेंट की क्वेरी आई इसमें, सर अगर इतने शॉर्ट पीरियड में अगर प्रिपरेशन ना हुई तो, तो it is just registration formality, ये आपको सोचना है। रजिस्ट्रेशन करवा लो आप फर्स्ट मई 24 तक, ये आपके पास चॉइस है कि आप सितंबर 24 CA Foundation एग्जाम में अपीयर होना चाहते हैं या दिसंबर जनवरी, दिसंबर 24 या जनवरी 25 में जो एग्जाम होगा उस CA Foundation एग्जाम उसमें अपीयर होना चाहते हैं। चॉइस इज योर्स, आपको सोचना है। अगर प्रिपरेशन हो जाती है तो आप इसमें अपीयर हो जाएंगे, अदरवाइज आपके लिए ऑप्शन दिसंबर एंड और जनवरी बिगिनिंग वो ऑप्शन हमेशा अवेलेबल है। उसके लिए आपको ICAI में एक एग्जाम फॉर्म भी सबमिट करना होता है विद रुपीस 1500 फी। ये एग्जाम फॉर्म सबमिट होता है 2 months before the due date of exam, 2 महीने पहले, यानी सितंबर के लिए अगर आप you are going to appear for September 24 exam, तो आपको जून 24 एंड वीक में, लास्ट वीक में आपको ये एग्जाम फॉर्म सबमिट करना है। अगर आपको दिसंबर 24 और जनवरी 25 में जो एग्जाम ड्यू होगा उसके लिए आपको सितंबर एंड में, सितंबर 24 एंड में क्या सबमिट करना है, एग्जाम फॉर्म। अगर आप इस फॉर्म को सबमिट कर देंगे तो इसमें कोई भी लॉस नहीं, रुपीज 9000 फीस के साथ आपका रजिस्ट्रेशन ICAI में हो जाएगा। Then आपको चूज करना है whether you want to appear for September 24 exam और want to go for December 24 और जनवरी 25 एग्जाम। दिसंबर में स्टार्ट होता है, जनवरी में तक जाता है, उसमें आप अपीयर होना चाहते हैं, ये आपको डिसाइड करना है। अगर आपको लगता है प्रिपरेशन हो रही है ठीक से, सितंबर के लिए हो जाएगी, अभी 2 मंथ्स हैं ये डिसाइड करने के लिए, क्योंकि एग्जाम फॉर्म अभी कब जाएगा सितंबर के लिए, जून में, जून एंड में। अब आप एग्जाम फॉर्म सबमिट कर दें। अगर आपको लगता है प्रिपरेशन नहीं हो रही, I want to go for next attempt दिसंबर और जनवरी 25, तो आप क्या एग्जाम फॉर्म सबमिट ना करें ना, ये आप ये एग्जाम फॉर्म कब सबमिट कर दें, सितंबर। अगर आपने एग्जाम फॉर्म सबमिट कर भी दिया है तो आप एग्जाम में अपीयर नहीं होना चाहते तो you can skip it, 1500 rupees का लॉस होता है, आप क्या है नेक्स्ट अटेम्प्ट में अपीयर हो सकते हैं, आपके पास ये ऑप्शन रहता है। तो बेस्ट है कि एग्जाम फॉर्म ही क्यों सबमिट करें, वहां एब्सेंट दिखेगा अगर आप पेपर देने नहीं जाते, लेकिन आप सबमिट ही ना करो अगर आपका माइंडसेट ऐसा है कि नहीं मेरी, मेरी प्रिपरेशन नहीं होगी। ये announcement thrice in the year बच्चों के लिए it's so beneficial. Twice in the year की जगह thrice in the year, 3 time आपका CA Foundation का एग्जाम होने वाला है, मई जून, नेक्स्ट सितंबर और नेक्स्ट दिसंबर और जनवरी 25।
इससे बच्चों को यह फायदा होता है कि कई बार क्या होता है, स्टूडेंट ने प्रिपरेशन अच्छी नहीं की, टाइम कम मिला, एग्जाम में वो क्लियर नहीं कर पाया, तो उसका नेक्स्ट एग्जाम बहुत जल्दी जो है वो बन जाता है, वो उसमें क्वालिफाई करके भी आगे अपना करियर आगे बढ़ा सकता है। तो ये ICAI ने ये थ्राइस इन द ईयर का इसीलिए ऑप्शन दिया है ताकि स्टूडेंट थोड़ा सा नर्वस हो जाता है, अटेम्प्ट में क्लियर नहीं कर पाता, तो उसके पास टाइम एक और अटेम्प्ट होगा within year. That's why उन्होंने इंस्टेड ऑफ टू थ्री टाइम आपको ये ऑप्शन प्रोवाइड किया है। अब बहुत से बच्चे हैं, दो स्टूडेंट, दो students who have submitted CA Foundation registration form up to, up to 1st February 24 for June 24 exam. CA Foundation का जो जून 24 का अटेम्प्ट है उसके लिए फॉर्म सबमिट कर चुके हैं, एग्जाम फॉर्म भी, बट कुछ कॉल आए, बच्चों ने कहा सर वहां पे टाइम इतना शॉर्ट है कि हम syllabus, syllabus revision, mock test paper, revision test paper, ये सब बहुत अच्छे से नहीं कर पाएंगे, सिलेबस अच्छा खासा है सर। यस, ऐसे बच्चे बॉदर्ड हैं कि सर दिसंबर में देंगे तो बहुत लेट हो जाएगा, जून अटेम्प्ट हमने सबमिट कर रखा है पर जून के लिए प्रिपरेशन नहीं होती दिखती जस्ट टू मंथ्स के अंदर। तो ऐसे बच्चों के लिए ये अनाउंसमेंट बहुत बड़ा बेनिफिट देने वाली है, क्योंकि वो जून की जगह अगर वो सितंबर में अपीयर हो जाते हैं, जस्ट टू मंथ्स का गैप है, लेकिन आप एक अच्छी प्रिपरेशन के साथ तो जाएंगे। जून अटेम्प्ट अगर आप स्किप कर देते हैं, you can go for September 24 exam, तो आपको इसमें मोर देन टू मंथ्स का टाइम और मिल जाएगा। अब आप रिवीजन टेस्ट पेपर भी कर पाएंगे, मॉक टेस्ट पेपर भी अच्छे से रिवीजन, अच्छे से सिलेबस गो थ्रू कर पाएंगे। अब आपकी पासिंग के जो चांसेस है, प्रोबेबिलिटी है, वो बढ़ जाएगी। ये एग्जाम ऐसा एग्जाम नहीं है कि एमसीक्यू बेस है, चलो देख के देख लेते हैं क्या पता हो जाए, या चलो एक अटेम्प्ट करके देख लेते हैं सिस्टम पता लग जाएगा। That will be consider your second attempt. अगर आप जून में अपीयर होते हैं, एक स्टूडेंट जून में एग्जाम देता है, जून में अपीयर होता है, लेकिन हाफ हार्टेड एफर्ट करता है जून में वो, जस्ट अ मिनट, सपोज एक स्टूडेंट जून अटेम्प्ट के अंदर अपीयर होता है, जून 2024, लेकिन without proper preparation, without proper preparation, पूरा होल्ड नहीं है सिलेबस पे, और अगर सपोज पास हो जाता है तो गुड एंड वेल, नहीं पास होता तो उसका ये फर्स्ट अटेम्प्ट फेलियर हो जाता है, फर्स्ट अटेम्प्ट फेलियर। देखो अब आप सेकंड टाइम देंगे, क्लियर कर भी लें तो second time pass out treat हो गए, first attempt pass out CA नहीं बनोगे। First attempt CA, first attempt में क्या उसकी CA Foundation, फर्स्ट के अंदर क्या सीए इंटर, और फर्स्ट अटेम्प्ट के अंदर सीए फाइनल। जब आप जॉब में जाते हैं तो आप फर्स्ट अटेम्प्ट काउंट तो ही करें हो पाएंगे अगर आपने फर्स्ट अटेम्प्ट में फाउंडेशन क्लियर किया है तो आपने एक ट्रायल बेस पे दिया, फर्स्ट अटेम्प्ट आपका वेस्ट हो गया, then after आपने सेकंड अटेम्प्ट दिया तो आप उसमें, अ, सेकंड ट्रायल में पास आउट मान लिए जाएंगे, तो आपको उसका क्रेडिट नहीं मिल पाता, वो कल को जॉब प्रोफाइल अच्छा नहीं मिल पाता जो कि आप डिजर्व करते हैं। तो आप हाफ हार्टेड एफर्ट ना करें, जस्ट टू मंथ्स का गैप है, जस्ट टू मंथ्स का गैप है। आप अगर सितंबर में एग्जाम दे देते हैं तो आप इजीली क्या है टू मंथ्स और एडिशन हो जाएंगे आपकी प्रिपरेशन में, और बहुत इजीली आप सितंबर 24 एग्जाम को जो है क्रैक कर सकते हैं। क्योंकि अब जो सिलेबस के लेवल की बात करूं, जो सिलेबस है इसका, अगर सिलेबस की बात करें तो ये सिलेबस थोड़ा वाइड है। ये सिलेबस देखो तो मीनिंग ऑफ अकाउंटिंग से शुरू होता है, accounting principle, contingent assets, contingent liability, accounting का जो सिलेबस है उसके अंदर accounting standards, capital versus revenue expenditure, journal, cash book, subsidiary book, ledger, trial balance, final account, rectification of error, bank reconciliation statement. ये प्लस वन लेवल के अंदर भी टॉपिक कवर होते हैं पर उतने डिटेल में नहीं है। जैसे अगर आप फाइनल अकाउंट पढ़ेंगे तो मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट भी आपको पढ़ना है जो कि प्लस वन में नहीं पढ़ा। रिकंसिलेशन पढ़ेंगे तो एडजस्टेड कैश बुक भी कईयों ने नहीं पढ़ा है। और ऐसे क्वेश्चन भी कि आपको वो अभी तक तो प्लस वन लेवल में क्या है, डिस्क्रिपेंसीज डिटेक्ट करके बताता है कि ये चेक क्लियर नहीं हुआ, अनप्रेजेंटेड। वहां पे डिस्क्रिपेंसीज भी आपको खुद फाइंड आउट करनी होगी, इंफॉर्मेशन दे देगा बैंक की स्टेटमेंट और आपकी कैश बुक मार्च की भी और अप्रैल की भी, खुद डिटेक्ट करो कि क्या अनप्रेजेंटेड और अनकलेक्टेड है, वो भी आपको इस लेवल के अंदर कवर करना है। तो वो सारा कवर होगा। प्लस इन्वेंट्री का चैप्टर प्लस वन प्लस टू में कवर नहीं होता, वो नया करना है। डेप्रीसिएशन पूरा नहीं कवर होता प्लस वन में। Machine rate, production method, change in method of depreciation, provision for रिपेयर, रीवैल्यूएशन, ये सब डेप्रीसिएशन में एक्स्ट्रा है जो प्लस वन लेवल में कवर नहीं होता। बिल ऑफ एक्सचेंज सिलेबस में कटा हुआ था प्लस वन के, ये अच्छे लेवल का चैप्टर है, ये भी आपको क्या है सिलेबस में कवर करना है। एनपीओ अकाउंट प्लस टू के सिलेबस में कहीं भी नहीं, बहुत वास्ट लेवल पे ये चैप्टर है, account of non profit organisation. जो लेवल है वो कभी प्लस टू में भी था नहीं। कई बार बच्चा देखता है, बुक उठाता है, डेप्रीसिएशन ये तो प्लस वन में भी था, फाइनल अकाउंट ये तो प्लस वन में भी था, ऐसा नहीं है, इसका लेवल प्लस वन जैसा नहीं है, बहुत हाई है। चैप्टर के टाइटल में ना जाओ, चैप्टर के अंदर कंटेंट देखो, फिर आपको लेवल का पता लगेगा। एनपीओ का लेवल कभी भी जब प्लस टू में था ये चैप्टर, तब भी वैसा नहीं था जो सीए लेवल में है। ठीक, पार्टनरशिप में, पार्टनरशिप का first topic fundamental appropriation, goodwill, admission, retirement, death, dissolution है। इनके अंदर भी काफी अच्छे लेवल के क्वेश्चन है। सेक्शन 37 का भी यूज है कि एक पार्टनर रिटायर हुआ, उसका पैसा नहीं दिया तो वो क्या राइट रखता है, वो प्रॉफिट का शेयर भी ले सकता है अगर रिटायरमेंट पे पैसा ही नहीं दिया तो। वो चीजें इसके न्यूमेरिकल यहां कवर करेंगे। ओके, या इसमें ये टॉपिक भी प्लस वन में कवर नहीं होता, डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म और डिसोल्यूशन ऑफ फर्म में पीस मिल डिस्ट्रीब्यूशन। अभी तक प्लस टू में कवर होता है कि डिसॉल्व हुई, किसी का डेबिट है वो बाय बैंक ले आएगा, किसी का क्रेडिट है उसको टू बैंक दे देंगे, लेकिन जिससे बाय बैंक लेना है वो इंसॉल्वेंट है, ला ही नहीं सकता, तो क्या ट्रीटमेंट होगा? ये एक और चैप्टर एडिशन किया गया है, इंसॉल्वेंसी ऑफ पार्टनर। पीसीज में पैसा आ रहा है, कभी डेटर से आ गया, कभी मशीन से आ गया, कैसे बांटे, वो पीस मिल डिस्ट्रीब्यूशन भी यहां कवर है। कंपनी अकाउंट की इंट्रोडक्शन ये तो पड़ा हुआ है, फॉरफीचर, इश्यू ऑफ डिबेंचर, लेकिन रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर इसमें एक्स्ट्रा कवर करना है, अच्छे लेवल का चैप्टर है। Redemption of preference share, bonus share, right share, A S twenty को यूज करके ये किसी भी लेवल में आपने नहीं पढ़ा, इश्यू ऑफ डिबेंचर पढ़ा था। Account of, account of incomplete record, single entry, बहुत वास्ट लेवल पे ये चैप्टर है। तो ये चैप्टर देखो कितना एडिशन है, प्लस वन प्लस टू तो कवर है ही है, उसके अलावा भी काफी सिलेबस इसमें क्या है, एडिशनल है। तो इसको करना है तो अच्छे से आपको टाइम डिवोट करना होगा। शॉर्ट रन में आप इस सिलेबस को, इस लेवल को उतना होल्ड नहीं बना पाएंगे जितना कि एग्जाम के लिए हमें चाहिए, तो आपको वो देखना है। लॉ के सिलेबस की बात करें तो बिजनेस लॉ का जो सिलेबस है सितंबर या जून या दिसंबर जनवरी के लिए जो सिलेबस है वो रिवाइज एप्लीकेबल है।
रिवाइज। क्या इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट पहले भी था, इसमें ये थ्री चैप्टर और ऐड कर दिए गए, बेलमेंट, इंडेमनिटी और लॉ ऑफ एजेंसी, तो और वास्ट हो गया है। सेल ऑफ गुड्स एक्ट पहले भी था एज यूजुअल, कंपनी एक्ट पहले भी था वही है, पार्टनरशिप एक्ट ऑलरेडी चल रहा है, एलएलपी एक्ट और नेगोशिएबल और एडिशन हो गया है, bill of exchange, promissory note के rule, bill, promissory note, cheque वगैरह के रूल, ये और आपको कवर कर दे। तो सिक्स एक्ट्स आर देयर। जो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है उसके आपने करीब ट्वेल्व चैप्टर पढ़ने हैं कॉन्ट्रैक्ट एक्ट बिजनेस लॉ के अंदर। सेल ऑफ गुड्स एक्ट के फोर चैप्टर्स आपने पढ़ने हैं, सिक्सटीन। कंपनी एक्ट के फोर चैप्टर पढ़ने हैं, ट्वेंटी। पार्टनरशिप के थ्री पढ़ने हैं, ट्वेंटी थ्री। एलएलपी का वन करना है, ट्वेंटी फोर। और नेगोशिएबल के थ्री टॉपिक पढ़ने हैं। तो आप देख लो कि आपको कवर करने हैं करीब करीब ट्वेंटी सेवन चैप्टर्स। तो आप देख लो जो जून में देने जा रहा है वो क्या टू मंथ्स में ट्वेंटी सेवन चैप्टर बिजनेस लॉ के होल्ड बना लेगा। तो अगर थोड़ा भी डाउट है तो आप सितंबर अटेम्प्ट के लिए जाए, टू मंथ्स के बाद आप बहुत अच्छी प्रिपरेशन करके इस एग्जाम में अपीयर हो सकते हैं। तो ये एक अच्छा अपॉर्चुनिटी आपके लिए रहेगा, ठीक है। तो आप सितंबर एग्जाम के लिए अपीयर हो सकते हैं। बस ये डेट याद रखें, अपने जो भी फ्रेंड्स हैं उनको इन्फॉर्म कर दें कि सितंबर एग्जाम के लिए जो रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट है it is first May twenty four. After that कोई लेट फीस का प्रोविजन नहीं है, अदरवाइज आपको दिसंबर जनवरी ट्वेंटी फोर के लिए ही वेट करना होगा। आप एग्जाम फॉर्म बाद में करेंगे, आपके पास चॉइस होगी, रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए, चाहे दिसंबर में पेपर दें या सितंबर में पेपर दें। हमारे पास इसके बैचेस ऑलरेडी क्या है, शुरू हो चुके हैं। जो, अ, सितंबर दिसंबर अटेम्प्ट है, दिसंबर तक भी एग्जाम, अ, तक भी, अ, जो बैचेस हैं अवेलेबल हैं और अप टू सितंबर भी अवेलेबल हैं। क्लियर? हमारी जो टीम है, myself C A Sumit Kaul, account law cover करेंगे हम, अ, शैलजा मैम है इकोनॉमिक्स कवर करेंगे, Sahil Mehta sir mathematics cover करेंगे। आप ये अनाउंसमेंट के रिगार्डिंग अपने फ्रेंड्स को सभी को इन्फॉर्म कर दें। कुछ बच्चे बैठे हैं कि सीयूटी दे के सीए कर लेंगे तो सितंबर अटेम्प्ट आप नहीं दे पाएंगे, इतने शॉर्ट रन में प्रिपरेशन नहीं हो सकती। ठीक, किसी और स्टूडेंट या टीचर की बातों में आके अगर आपने अटेम्प्ट दिया तो मैं आपको, अ, एश्योर कर दूं कि ऐसा सी एग्जाम में नहीं होता कि चांस है हो जाएगा, क्योंकि इसमें दो पेपर अकाउंट, अकाउंटिंग और बिजनेस लॉ, ये दोनों पेपर सब्जेक्टिव हैं। अच्छी प्रैक्टिस करनी है। ट्वेंटी सेवन चैप्टर्स इसके अंदर कवर हैं, तो थर्टी प्लस चैप्टर जो हैं इसके अंदर कवर हैं, तो आपको उस पे होल्ड बनाना होगा। टू पेपर मल्टीपल चॉइस में मैथ और और इकोनॉमिक्स, मैथ्स स्टैट और इकोनॉमिक्स। तो इसलिए अच्छी प्रिपरेशन के बिना आप नहीं दे सकते। सितंबर के लिए 4 मंथ्स का टाइम है, you can go for September attempt. इसके लिए डॉक्यूमेंटेशन के लिए आपको क्या ICAI डॉट ओ आर जी के सर्विस पोर्टल पे जाके यूजर नेम आईडी बनाना है आपका, और date of birth, name, father name, email ID आपने पोस्ट करना है, और यूजर नेम पासवर्ड आपका बनेगा, और 10th की मार्क लिस्ट, एक फोटोग्राफ व्हाइट बैकग्राउंड के साथ, आधार कार्ड, सिग्नेचर, 9000 ऑनलाइन फी जाएगी, नेट बैंकिंग के थ्रू आप पे कर सकते हो, डेबिट क्रेडिट कार्ड के थ्रू। तो कोई फॉर्मेलिटीज बहुत ज्यादा नहीं है, 20 मिनट्स का ये सारा प्रोसेस है। You can file CA Foundation. तो इससे क्या है, सीए कंप्लीशन का आपका जो टेन्योर है वो भी कम हो जाएगा। दिसंबर जनवरी में देते उसकी बजाय सितंबर में दे रहे हैं। ICAI 25 डेज में रिजल्ट आउट करने लगा है, तो आपका टाइम जो है सीए कंप्लीशन का वो भी क्या है इस सितंबर अटेम्प्ट से कम होने वाला है। तो प्लीज आप अपने सर्कल में इंफॉर्म कर दें कि लास्ट डेट इसकी जो है वो फर्स्ट मई 24 है। For any other information you can directly call me और our staff, you can contact at any time. तो nine eight nine six zero seven zero five six zero, C A Sumit Goyal, you can call at any time. Thank you very much.